Welcome my channel let's Bulandshahr UP. आज हम कक्षा आठ भूगोल के पाठ दो कृषि एवं सिंचाई के संबंध में पढ़ेंगे। कृषि कृषि तो सामान्य हम ये समझते हैं कि हमारे आसपास में जो फ़सलें बोई जा रही हैं और काटी जा रही हैं, वह कृषि है, जबकि ऐसा नहीं है। कृषि से तात्पर्य केवल खेती करना, अर्थात फ़सलों को बोना और काटने से नहीं है। कृषि के साथ साथ जो हम और कार्य करते हैं फ़सलों के साथ साथ पशुपालन में, मुर्गी पालन, मधुमक्खी पालन, रेशम कीट पालन, झींगा पालन, बागवानी, मत्स्य पालन आदि जो कार्य करते हैं, ये सब कृषि के अंतर्गत आते हैं। कृषि के अंतर्गत जितनी भी फ़सल अपनी मनुष्य अपनी आवश्यकताओं के लिए बोता है, पौधे जो उगाता है उसे फ़सल कहते हैं, पशु जो पालता है उसे पशुपालन कहते हैं, और वन और मत्स्य पालन जो होता है इसे हम वनिकी या मत्स्य पालन भी कहते हैं। कृषि के मुख्यतः दो प्रकार होते हैं, एक निर्वाह कृषि और दूसरी व्यापारिक कृषि। किसान जब पैदा करता है, सिर्फ़ इतना अन्न पैदा हो, उसके बाद छोटी सी ज़मीन है जिसके अंदर अपने घर का निर्वाह कर सके और एक आध भैंस वगैरह पाल ले, तो उसे निर्वाह कृषि कहते हैं। व्यापारिक कृषि जब किसान अपने उनका पास इतना पैदा हो जाए कि उसके अलावा या अथवा ऐसी फ़सल जो सीधी बाज़ार में बेचनी है, जैसे कि कपास, गन्ना, जूट, इस प्रकार की कृषि को व्यापारिक कृषि कहते हैं। अच्छा, हमारे यहाँ जो देश में फ़सलें पैदा होती है, ये तो कृषि है। कृषि के अंतर्गत हमारा पशुपालन और फ़सल दोनों हो गई। और फ़सलें जो है हमारे यहाँ, फ़सलों का अगर प्रकार देखा जाए तो हमारे यहाँ फ़सलों को तीन वर्गों में रखा गया। नंबर एक, खाद्यान्न फ़सलें, जिसमें खाद्यान्न यानी कि जिसके अंदर अन्न हो, गेहूँ, चावल, जौ, चना, मटर, दालें, ज्वार, बाजरा, जो अन्न की फ़सलें हैं। नकदी फ़सलें, नकदी फ़सलें वो हैं जो बाज़ार में बेची जाती हैं, जैसे गन्ना, कपास, जूट, तिलहन, तंबाकू आदि। पेय पेय एवं बागाती फ़सलें, पेय और बागाती फ़सलें वो हैं, पेय यानी कि जिनको हम पीते हैं, जैसे चाय, कहावा, रबड़, गरम मसाले बागाती फ़सलों में आते हैं। इस प्रकार से तीन प्रकार है हमारे यहाँ फ़सलों के, खाद्यान्न फ़सलें, नकदी फ़सलें और पेय फ़सलें। कृषि फ़सलों के प्रकार, हमारे यहाँ कृषि फ़सलों के तीन प्रकार हैं, रबी की फ़सल, खरीफ की फ़सल और जायद फ़सलें। रबी की फ़सल वो फ़सल होती है जो जाड़े प्रारंभ होने पर बोई जाती है, यानी कि अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और ग्रीष्म ऋतु शुरू होने पर काट दी जाती है, जाड़े खत्म होने पर काट दी जाती है, मार्च अप्रैल में काटी जाती है, जैसे कि गेहूँ, चना, मटर, जौ, सरसों आदि। इसके अलावा खरीफ की फ़सलें, खरीफ की फ़सलें वो हैं जो बरसात शुरू होने पर बोई जाती हैं, जैसे कि हमारे धान, मक्का, ज्वार, मूंग, जूट, मूंगफली आदि। और शीत ऋतु प्रारंभ होने पर यानी कि सितंबर और अक्टूबर में वो काट दी जाती हैं। ये तीसरी फ़सल है हमारी जायद फ़सलें, ये वो फ़सलें हैं जो मार्च अप्रैल में बोई जाती हैं और लगभग जून मई के लास्ट में और जून तक वो काट ली जाती है, यानी कि बरसात शुरू होने से पहले काट ली जाती हैं। ये हैं हमारी तरबूज, खरबूज, ककड़ी और सब्जियाँ, जो गर्मियों में हम जिनका बहुत ज़्यादा आनंद लेते हैं। अब हम कुछ फसलों की आवश्यक दशाएँ और प्रमुख क्षेत्र के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि चावल। चावल की जो आवश्यक दशा है, अत्यधिक गर्मी, अत्यधिक पानी और उपज चिकनी मिट्टी चाहिए इसके लिए, उपजाऊ एकदम। और इसका जो मुख्य क्षेत्र है वो पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, केरल, त्रिपुरा, मणिपुर, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पंजाब है। इसी प्रकार से गेहूँ गेहूँ के जो मुख्य उत्पादक क्षेत्र हैं वो उत्तर प्रदेश, पंजाब, मध्य प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान है। इसके लिए आवश्यक दशाओं में दोमट मिट्टी, सामान्य वर्षा, इसीलिए सिंचाई की आवश्यकता भी होती है और पकते ये गर्मियों में है और सर्दी प्रारंभ होने में बोई जाती है ये। इसके अलावा दालें दालें मुख्य से मध्य प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश में बोई जाती हैं। प्रत्येक और इनके लिए आवश्यकता प्रत्येक दशा की भी किसी भी प्रकार की मिट्टी हो, हर एक में हो जाती है। कम वर्षा और कम मेहनत के अंदर ये फ़सल हो सकती है। इसके अलावा तीसरी है हमारी चाय। चाय मुख्यतः पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, केरल की पहाड़ी ढालों पर पाई जाती है या बोई जाती है और अधिक इसके लिए आवश्यक दशाएँ अधिक वर्षा, गर्म पहाड़ी ढाल जिस पर पानी रुके ना, इस प्रकार की इसकी आवश्यक दशाएँ होनी चाहिए। इसके अलावा अगली फ़सल है हमारी कपास। कपास मुख्यतः महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक और हरियाणा के अंदर बोई जाती है और ये काली मिट्टी, नम जलवायु और 100 सेंटीमीटर वर्षा वाली क्षेत्र के अंदर ये होती है। अगला है जूट। जूट जो है असम, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, बिहार व उत्तर प्रदेश, उड़ीसा के अंदर होता है और इसके लिए आवश्यक दशाएँ अधिक वर्षा, गर्म व नम जलवायु चाहिए। ये तो थी फ़सलों की बात। अब फ़सलों की सिंचाई के बारे में हम जानकारी लेते हैं कि हमारे देश में कौन कौन से फ़सलों को सिंचाई के साधन उपयोग होते हैं। हमारे यहाँ ज़्यादातर नहरें, नलकूप, कुएँ और अन्य स्रोत हमारे यहाँ प्रयोग में लाए जाते हैं, जैसे तालाब भी हमारे दक्षिणी भारत के अंदर ज़्यादातर प्रयोग में होते हैं। हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा जो प्रयोग होता है वो नलकूप का होता है। नलकूप बोले तो आप ट्यूबवेल बोलते हो उसे। दूसरे नंबर पर नहरें हैं जिनका हमारी सिंचाई में प्रयोग होता है लगभग तेईस परसेंट। उसके अलावा सोलह परसेंट कुओं से होता है और लगभग दो परसेंट से ढाई परसेंट लगभग तालाब का प्रयोग किया जाता है और अन्य स्रोत हमारे यहाँ ग्यारह परसेंट सिंचाई के लिए प्रयोग किए जाते हैं। अब भारत के अंदर कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जिनके अंदर ज़्यादा सूखा पड़ता है तो वहाँ पर ड्रिप पद्धति या टपक पद्धति या छिड़काव पद्धति इन सब का प्रयोग किया जाता है, जिससे कि कम पानी से ज़्यादा क्षेत्र को सिंचित किया जाता है। इसके अलावा इस सूची सूखे की वजह से नुकसान होता था, उसमें हमने हरित क्रांति के लिए एक नए प्रयोग हुआ, जो वर्ष उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति के माध्यम से कृषि उत्पादन क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन आया।
इस कार्यक्रम का उद्देश्य उन्नत किस्म के बीज, खाद, कृषि तथा आधुनिक यंत्रों का उपयोग द्वारा कृषि उपज में तीव्र वृद्धि करना था। इसे ही हरित क्रांति कहते हैं। भारत में डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। हरित क्रांति के अंतर्गत विभिन्न क्रांतियों के नाम इस प्रकार दिए गए। हरित क्रांति गेहूं के लिए, श्वेत क्रांति दूध के लिए, पीली क्रांति तिलहन के लिए, गोल क्रांति आलू के लिए, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन के लिए, गुलाबी क्रांति झींगा उत्पादन के लिए, घूसर क्रांति उर्वरक उपभोग के लिए, रजत क्रांति अंडा के लिए, इंद्रधनुष क्रांति सभी क्रांतियों का समावेशन और सदाबहार क्रांति ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग को बढ़ावा देना। हरित क्रांति की मुख्य बातें थीं कि अच्छे उपज के बीज हों और बीजों में सुधार हो। नंबर दो, खादों का प्रयोग हो, रासायनिक खादों का मुख्य तौर से ammonia sulphate, urea sulphate, potassium आदि का प्रयोग किया जाए। जैविक खाद का मुख्य रूप से बढ़ावा देना, जैसे कंपोजिट खाद, हरी खाद, इन सबको बढ़ावा देना और रासायनिक कीटनाशकों का उपयोग करना, कृषि संयंत्र जैसे ट्रैक्टर, थ्रेसर आदि का उपयोग करना, फ़सलों की सिंचाई के लिए नलकूप, नहरों, तालाबों आदि बनाना और इनका उपयोग में लेकर आना, इन सब चीज़ों से हरित क्रांति को बढ़ावा देना था, जो आजकल हम अपने खेतों में आसपास में देखते हैं। परंतु हरित क्रांति का एक दूसरा भयंकर पहलू ये रहा कि हम जो रासायनिक पदार्थों का प्रयोग करते थे वो इनडायरेक्टली हमारे खाने में आने लगे और और वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाने लगे। जैसे कि डीडीटी हमने खेत में लगाई, खेत से हमारी गाय ने खाई, गाय के चारे से गाय के दूध में आई और दूध से हमारे लिए आई और जिससे कि हमारी प्रतिरोधी क्षमता हमारे शरीर की कमज़ोर होने लगी और हमें विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ पकड़ने लगी। इसी के साथ ये वाला पार्ट समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.